तो रेट्रोस्पेक्टिव असेल पाच्चा कहा सथी असेल 22 जुलाइप असेल पक्षात जा वेला डिस्क्वालिफिकेशन पेटिशन्स फाइल जाल्या तेथा जर कॉज ओव एक्शन चा वे जो दिलेला है ते वहां कौन होता हो जुलाइ महिना है यहां जाली कर चाहित जाले करने आउस्या में अवज्य आई आउस्य काह है आध्ता परुंतर एलक्शन खृव इंड्डेयां तो निरने प्रोस्पेशन तो निरने प्रोस्पेश्टिए भी आवश्य खाए सेरी जेशन फाएं अवेड़िफिकेशन निरी परन्तु इलेक्षिन कमिशन ता निर्णाय रेट्रोस्पेक्टिव नसुशकतो, पुडचा काला सटी असतो, तर 2022 मदे जा वेला ये डिफेक्शिन चे पेटिशन फाइल जाले, त्या वेला पक्ष कोणा चा कंट्रोल मदे होता, क्या पक्ष कोन रेप्रेजेंट करत होता, हे ये सम्जुन गेना आवश्यक आहे, ते तो निर्णाय घेतला नंतरत अपला पुडचे निर्णाय घेता है तील, तो रेट्रोस्पेक्टिव असेल, पाच्चा काला सटी असेल, 2022 जुलाइप असेल, पक्षात या वेला डिस्क्वालिफिकेशन पेटिशन फाइल जाले, त ते वहां कोण होता, पक्षा कोण रेप्रेजेंट करत होता है, या बद्दल माला विचार कराएं लागे, जुले मदे जीमूर सम्विधान होता, पक्षात शिव सेना ते तुमाला ग्राय धरेचे, तो पक्षाप्रमु के हुद्धो खातर है, तो अधिकार होता है, तो सब सविधाना दिलले, तर्थु दिन नुसार निवडन का जाले आहेत का, इलेक्षिन कमिशन चरिजे नियम आहेत त्या अनुसार, सब दारे वी न आ एका, और तो था जुण, तुमीस लागये. तुमचा कड़े काई वे स्पैंत नेम का अंदाज असे पत्री का तु भी जा प्रमाणी तालह ता प्रहत न करूँ निकश आशे सुप्रीम कोटा नी ता तीन चार निकश दिले ले आहे तकी त्यान अंतर और अर्गनाइजेशनल स्ट्रक्चर जाहे त्यान अंतर निवडू नाले सदस्ते जाहे त्यान ची मेज़ॉरिटी कोटे आनी कोणा बरोवर है ता विचार करहे ल पाई जे तर एकुड या सगया लोग और है अगे क्राइटीरिया जाहे ते प्रत्य केस साथी वेग वेग अपला होता है ता इलेक्शन कमिशन नी जो घेतले ले निर्णे आहे त्याचा पन आमाला एकुड बगायल लागेल कुछा बेसिज हो अत्ती घेतले ले पन वे शांगतस्तन आपले यहोड़ा ही संगतो कि इल इंडिपेंडेंडेंटली घेचे आमी तेंचरती अउलम्बून घेणान नाही निर्णे